शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें थालिए यद्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कीजिए यद्सक्राइब के लिए से गया है अजया झाल कर दो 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 कर कर दो करदा। प्रूम्या इस वक्त खेर तो है भाईया कजब हो गया है भीया करन को सब पुछ पता लग गया है करन इस वक्त कहा है घर पे है भीया घर पे करन बेटा करन बेटा एक न एक दिन तो तुम्हें ये मालूम होना ही था कल या आज सो आज ही होगे तुम्हें हिम्मत से काम लेना चाहिए बेटा मत भूलो कि तुम्हें एक ऐसी माह के बेटे हो जिसने अकेले सारी दुनिया का मुकाबला करके तुम्हें इतना बड़ा किया है बेटा और तुम तुम यूं घबरा रहे हो शुर्टोर साब अभी जो कुछ भी मुझे मालम हुआ है क्या यह सच है हाँ, सच है क्या ये सच है कि मेरे पिता जी जिन्दा है क्या ये सच है कि मेरे पिता जी ये खुनी है क्या ये सच है कि पिछले पंदरा बरस मेरे पिता जी हैदराबाद के जेल में काले पानी के सजा होकत रहे तो आज तक आपने विरास मुझसे चुपा की तो रखा है। आज तक मुझे क्यों समझाया गया है कि मेरे पिता जी मर चुके हैं और मैं एक यतीम हूँ, एक अनाथ हूँ। इसलिए करन के तुम्हारी माँ यह नहीं चाहती थी कि दुनिया तुम्हे एक खुनी के बेटे के नाम से पुकारे। जरा सोचो तु बेटा, इस बिचारी ने किन-किन मुश्किलों का सामना करके तुमको इतना बड़ा किया। परहाया, लिखाया, और अब तो तुम्हे एक अच्छी नौकरी भी मिल गई है। तुम्हे हमेशा आने वाली कल का सोचना चाहिए। गुजरे हुए जमाने कर नहीं। तुम आखरी बात पिताची से कब मिलनी थी, माँ? कोट में, जब उन्हे सजा हुई थी। पंद्राम बरस गुजर गाया और तुम ने एक बार भी पिताची से मिलने की कोशिश नहीं की, माँ? मैं उस आदमी को क्यों मिलती? जिसने मुझे ठुकरा के गाने वाली को अपनाया, मेरे जिंदेगी को हामेशा के लिए घुन लगा दिया, और उस गाने वाली का खोन किया, मुझे तबाह बर्बाद कर दिया, मेरे कानदान की इसब को मिट्टी में मिला दिया, करन, करन बेटा, करन, करन मेदा रुक जाओ ! भाभी… भाभी या इसे रोकी है भाभी अब ये नहीं रोकेगा भाभी, इसे जाने दो पाप का खून बेटे को पुकार रहा है मैं आपसे फिर कहता हूँ कि ये मेरे अख्तियास बाहर की बात है जब तक आप कैदी से मिलने का इजाज़त नामा ना ले आए मैं आपको शंकरलाल से नहीं मिलवा सकता लेकिन आप तो जानते हैं कि इजाज़त नामा लेने में मुझे बहुत दिन लग जाएंगा मैं यहां पर्देशी हूँ मैं आज ही बंबाई से आया हूँ मैं आपकी मुझे समझता हूँ लेकिन आपको मेरी पुज़त समझने के भी कोशिश करनी चाहिए बगार इजाध नामे कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सबता तब भी नहीं अगर मैं आपको बता दूँके शंकरलाल जी मेरे पिता है यह मुझे मालूम नहीं था जी और मुझे भी चंदी रोज पहले मालूम हुआ है मैं अभी तक चाहिए समझता था कि मेरे पिताजी गुज़र चुक है लेकिन अब जबके मुझे इस बात का पता चलिए आए कि मरे नहीं बलके जिन्दा हैं तो मैं उनसे मेले बगार नहीं रह सकता प्लीज मुझे एक नजर यह देखने गांदी चाहिए अब इस सब काईदी अपने अपने कमरे में जाने वाले हैं एक मिनट लिए आप मिल सकते हैं जी जी माय आपने पिताजी को पहचानता नहीं मुझे आए अपने पिताजी को पहचानता हैं जी थेरो नम्बर 27 आगे आओ पिताजी मैं करन हूं आपका बेटा करंग मैं करंग, मैं करंग, करंग मैं आपका बेटा हूँ Mr. Shankar तुम्हारा बेटा तुमसे मिलने को आया तुम बात तक नहीं करता मेरा कोई बेटा नहीं दुनिया मेरा कोई वाल इस मिलता है करड़ तुम्हाए कर दो दीन के अंदर तुमारे बाथ से तुम तुमिला देगा, यू दू काम थैंक यू वर्य मुच वा थैंक यू यह संजन चलो अहुला मत बोलो, तें दिन बाकिया प्रमाईय साब यह रहने क्लिए एक कमरे का बंद बर सो सकता है एक? अजी साब दस कमरों का बंद बर सो हुआ कोई अलग कमरा नहीं मिल सकता है हाँ एक कमरे में एक पलंग मिल सकता है कब तक ठरेंगे आप कहने सेकत तक इत्ते रोज लग जा है आपको बात ने साब जब तक आपका जीचाए आप रहीए यहां कोई बात की तकलिफ नहीं होगी आपको अच्छा आप अपने यहां नाम और एड्रस लेग दीजे बदो जी आपका समान उठाकर कमरे नंबर 13 में रखाओ मधो साब के कमरे अरे सामान दुख़ी है नहीं साब आपने कोई सामान नहीं लाया है सामान कुछ नहीं कोई बात नहीं चलिए मैं आपको उठागी ले जाओ ठेरिये करन बाबू बगार पेज़गी लिए मैं अपने होटल में जगा नहीं देती आप 20 रुटे डिपॉजिट करा जाएगी जी आए रशीर बाद में जाएगी यह देखिए यह है आपका कमरा काभी हमादार है और यह है आपके साथी कहाँ गए मदोश्मियाद दौलचन वर्थ फकीरचन कहाँ गए यह सुदो शयाद किसी काम पर गए होंगे काम अजी साहाब काम इनसे और यह काम से को सो दूर रहते हैं हमाद दौलचन चची गई चची तो गई मगर बद्रू किसी और को ही लेकर आ लिया है कोई चची का सगय वाला है क्या जी नहीं आपका नया रूममेट है आप भी तशीव लाईए आप भी तशीव लाईए जली आए जली आए यह है साथ आपके रूममे मझे दिखावे के प्याद की जरूरत नहीं जो कहने आए हो जली को हो मझे जाना प्याद दिखावे का नहीं आपका गुस्टा दिखावे का है मैं जानता हूँ आप मुझसे कफी नारास नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता मेरा तुम्हारा नाता क्या है? अखर तुमने मेरे लिए किया क्या है? तुम मेरे हो ते कौन हो? मुझे आपके बारे में कुछ पता नहीं था, मुझे तु सिर्फ यही बता आ लिया था कि आप इश्वर ना करें आप इस दुनिया से वुट चुके हैं मैं जानता हूँ तुम्हारी माने यह तुमसे कहा होगा वो जानती थी कि मैं जेल में हूँ लेकिन फिर भी वो मुझे मिलने नहीं आई अपर उसने तुमको मेरे अपने बेटे को मुझे नहीं मिलने दिया और मुझे जीते जी खत्म कर दिया मुझे उस औरत के ख्याल से भी नफरत है ऐसा ना काई ये उन्होंने सिर्फ आपके खानदान को बदनामी से बचाने के लिए ये राज मुस्ते छुपा रखा था उन्हें चाहती थी कि लोग आपके बेटे को एक खूनी का बेटा क्या क्या होगा रहे हैं मैं खुनी नहीं हूँ मैं खुनी नहीं हूँ वो खुन मैं नहीं किया आपने माला का खुन नहीं किया था पिताजी नहीं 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 मैं बिलकुल निर्दोश हूँ लेकिन तुम्हारी माने मेरा विश्वास नहीं किया मेरे अपने दोस्त डक्टर कपूर ने अदलत ने जूरी ने वकील ने किसी दे मेरा विश्वास नहीं किया और मैं इस जेल की चार दीवारी में पास सो रहा हूँ तो माला का खुन किस ने किया था ये मैं नहीं जानता लेकिन वो खुन मैंने नहीं किया मैं बिल्कुल बेख़ता हूं तर इसे कोई नहीं मानता था सुवाए रामदास के और उसकी गवाही भी अदलत में कुबूल नहीं की रामदास कौन रामदास रामदास वो बनिया था जिसकी दुकान माला के कोठे के नीचे थी वो जानता था कि मैं निर्दोशन हूं लेकिन अब नजाने वो कहा हूँगा पिताजी मैं आपसे वादा करता हूँ कि अगर आमदास जिन्दा है तो वो जहां भी है मैं उसे धून निका दूँगा और उसकी मदद से आपकी बेगुना ही थाबित करके छोड़ूगा ताकि आपको इस जेल की नामराज जिन्दगी से जल से जल निजात दिला सकूँ मैं तुम्हें जी भर के देखतो लूँ आज तक मैंने तुम्हें देखा ही नहीं कितने जहान होगे हो, कितने खुबसूरत हो, मैंने तुम्हे कितना कितना जाद किया है, तैयत की लंबी सुनसान जातों में, तुम्हे लगाने हो, कितना तरसा हो, शंकर्ला, चलो, टाइम होगे, माफ कीजेगा, कर दिया, फर्माइए, यहाँ एक रामदास सहाब रहा करते थे, आज से कोई पंदरा साल पहले, क्या वो जिन्दा है, देखिए, चलती है नारी, माफ कीजेगा, मुझे नहीं मालम था कि आपके, रामदास हैं, और जिन्दा हैं, कईए, जी बात यह है, के पं एक माला नाम की नासने वाली का खून हुआ था, हुआ था, तो, मुझे पता चला है कि आपने उस मुकदमे में गवाही दी थी, दी थी, तो, मैं आपसे उस मुकदमे के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ, सलाम आलेकूम रामदास से, अरे, अनुर, क्या जी बहुत दिन उबादा है, जहाँ जहाँ सस्राल गया था, सब खरियत है, जह आपकी दूआ से, एक लिपन चाहका डबा दीजिए, अभी लो, अभी लो, अभी लो, अभी लो, अज तो मैं आपसे, उस मुकदमे से बारे में कमाल के आदमी आप साथ, जाने कहां से अचानक ब सुनो जी, हवरत, रात को जब मैं दुकान बला चुकूँ, तब आईएगा, करीब आड बज़े, जी आपकी बहुत महवादी, आज ठीके, हाँ, खाना घर से खा के आईएगा, अच्छा जी, कल आप फोन करके पूछ लीजिएगा, मैं आपको इतला कर दूँगा, ओके, अ देखिए, आपका इश्तिहार परसो छप जाएगा, इसलिए आप हमसे परसो मिलिए, अच्छा, आदा हो रहाएगा, हाजी साब फर्माईए, मुझे आपके ख़वार का फुराना फाइज देखना है, आज से पंदरा साल पहले का, पंदरा साल पहले का, तो आप मिस आशा स यह कैसा हो गया, नहीं नहीं, अभी तक रूसियों निस पूटलिक में किसी आदमी को भीछा कर नहीं भेजा, जी, आप भी अजीब है, यह अभी से कैसे बताया जा सकता है, कि वो दिन कब आएगा, हाँ, माफ दीजेगा, देखें टाइम्स, जी, नहीं, हिंदोस्तान में ऐसी कोई एजनसी नहीं, जुचान पर आपको हनीमून मनाने बेज सके, इसके लिए आपको अपनी शादी कही साल पीछे डालनी पड़ीगी, समझ गया आप, आशा, मैंने तुम्हे दिया था, वो चटनी गया, वो तुम इन भीक दिया, वैसे करो, उसको रुखबा दो, औ अब अब जा रहा हूँ, तुम कांग्रस के दफ्तर में पोल करके पूछ रहे ना, कि कल पंड़ी जी का प्लेन किस पक जा रहा है, अच्छा, औके, बाए बाए मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ मैं आप से पूछ रही हूँ मैं क्या कर सकती हूँ आपके लिए? मुझे एक खूपसूरत फाइल चाहिए मैरा मतलब मुझे एक, मुझे आपके अख़बार का पुराना फाइल चाहिए बैची जी कोई बात नहीं कितने पुराने? जी आथ से पंदरा साल पहले का जी आथ मुझे अधा आथ याथ साब को पुराने प्राइल देखने जारे रेक्स ले जाओ यी बात शुक्रिया चलिए साथ झाल भाल बहुआ दो था। करेंग करेंग वायी जड़ादीजी तर लायी में जड़ा देन, शरिया। असलम, वो पो साहप को अपरानी प्रानी देखरे, उने एक विर यद रिड़ीजाए देखुआ। झर झाल और दो कर दो और उन्हेरा कर दो लगा है। आगे जी हज़र, उदर से आओ न, उदर वादा है न जी आओ जी हज़र, अंदर आओ बैठाओ क्यों जी हज़र, एक बात पूछें जी आप कौन है और आपको इस मुकदमे से इतनी दिल्चसपी क्यों है जी, इस खून के सिलसले में जिने सजा हुई थी, वो मेरे पिताजी है और इसके मुझे हाले में पता चला है ओ, तो तुम सारी बात जानना चाहते हो जी है, मैं आपका बहुत बहुत शुकर गुजार मुझा ठीक तो सुनो पंदरा साल पहले उस रात को मैं यहीं बैठा हुआ रोजनामचे की रखम बही पर चढ़ा रहा था उपर रंदियों के कोठों से नाचने गाने की आवादे आ रही थी कि अचानक एक लड़की की चीख सुनाई दी क्या हुआ क्या हुआ खुन जहांकर देखता हूँ कि अंदर माला की लाश या पास तुम्हारे पिता खरे है तो नजने क्या सोचकर हो जुके और खुन से भरा हुआ छुड़ा जमीन से उठा लिया यह बात अच्छी तरह समझ लो वो छुड़ा उन्होंने मेरे पहुंचने के बाद जमीन से उठाया था खैर फिर थोड़ी देर में पुलिस आदें इनिस्ट्र महता ने लाश का मौाइना किया और उसे अस्ताल बीज़ा दिया जब बयानात लिये गए तो किशोदी ने जबान से तो कुछ नहीं का फिस तुम्हारे पिताजी की तरफ इशारा कर दिया मतलब के खुन यही जब मैं यहां पहुंचा हूँ तो देखा कि आद्मी लाश के पास करा हुआ है पिजाने क्या सोच के जुका और छुड़ा उठा लिया था प्रमने इस नहीं देखा जी इसकी नजर कुछ कमजोर है चश्मे के बगार कुछ दिखाए नहीं देता है ट्रिंक शोरी उसके बाद मकान की तलाशी लिए इस तलाशी में वो खत मिले जिन से तुम्हारे पिता और माला के दर्मियान तालुकात साबित होते थे आप कहा रहते हैं दीवान बिल्दिंग हदरज गंज हैदरबाद आप कल थाने आजएगे को जी हदरत और आप जी मैं इसी बिल्दिंग में रहता हूँ आपका नाम जुमन यह यह मैंने साथ थे तांगा थाने में हम तीनों की गवाही ली गए ने वही कहा जो आखों से देखा था यानि तुम्हारे पिटा लाश के पास खरे जरूर थे लेकिन छुरा उनके हाथ में नहीं था छुरा उन्होंने उस वक्त उठाया है जब मैं वहां पहुच चुका था यही बात गीता की सौगन खाकर मैंने कचेरी में कह ली और बाकी के गवाह वो जुमन और किशोरी उन्होंने दोनों जे की यही हलफिया बयान दिया कि रामदास बनिया है तो भला आदमी लेकिन उसके नजर बहुत कमजोर है और उस वक्त वो चश्मा नहीं पहने हुए था लेहादा उसे कुछ दिखाई नहीं दिया इसही बात पर सरकारी वकील ने मेरी गवाही को रद कर दिया लेकिन जानने वाले जानते हैं तो नह दोनों ने जहूटी गवाही दी ती मेरा ख्याल है कि इनस्पेक्टर मह्ता भी यह बात जानते थक भागवान जाने उन्होंने ये बात क्यों छुपाई इंस्पेक्टर मेहता से मैं किसी तरह मिल सकता तहीं बरस हो गए उने देखे हुगे भगवान जाने वो जिन्दा भी है या नहीं आहाँ आहाँ क्या शेर बना है सुनिए इर्शाद इर्शाद हम बेखुदी में तुम को पुकारे चले गए साथ गर में जिन्दगी को उतारे चले गए वह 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 मदोश मियां क्या जिन्दगी को साघर में उता रहा है तुम तो वाकई शायरों के शायरों जी ओ आदाव मामा बिलकुल ठीक हो मैं इस फिक्र मत करना मुझे हैदराबाद में कुछ और देखने चाएगे तुभरा पीटा दुश्र मन गए के दूस तुभाए भाई साथ ये शायरी छोड़िए चलिए खाने के लिए खाना तयार है अमा बजरू मियां चान देखे बिना रोजा कैसे खोलने अभी पांच मिनट की देर है चान निकलने ही वाला है हाँ, साथ, हाँ तो चान आप रूम में देखेंगे बाहर तशीफ लाइये और चान देखिए चल्दी आजीet ये क्या हुहा हे भाई साथ यह क्या हो रहा है? अरे मैं अच्छी तरह जानता हूँ यह क्या हो रहा है जब अच्छी तरह जानते हूँ तो पूछते क्यों हो? बजरू मिया, जब तक हम उसका रुखे रोशन न देख ले हमें शेर नहीं सुझेगा अगर उसकी चाची ने यहरकत देख ली तो आपको इतने जूते मारेंगी कि आप खोश मिया जाएंगे चलिए, खाना ठंडा हो रहा है हम तो चलती प्रतिक क्याब देखेंगे करन बाबू, इस सब ठीक है ना? जी कोई तकलीफ तो नहीं है? जी, कोई तकलीफ नहीं है तुम लोगों सब तो कोई तकलीफ नहीं है? जी, नहीं तो फिर खा दे क्यों नहीं तो? आशा बेबी को आने जी जी, साथी खा लें हाँ शुक्रिया शुक्रिया आज सुभर डेगन टाइम्स के ओफिस में आप आये थे ना जी आप ही थे ना माफ कीजिए मैं आने से पहले आप पर शुक्यादा नहीं कर सका हूँ कोई बात नहीं अमा दौलत चाई यह कंकर कहां से आया कहनेमे यह शाने मेरे खानेमे भी आरहा ह mejorar यह कहां से कंकर चले आ रहा है यह कुछ नहीं आप इसकी बात ती खाना बहुत मुझेदार है अच्छा, खाओ, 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 मुझे नहीं मालूप था आप हमारे गेस्ट हाउस में ठेह रहे हैं आपका गेस्ट हाउस? जी हाँ, आप भी इस गेस्ट हाउस के मालिक हैं, लेकिन चलाती चची है बीबी जी, इनका नाम करन है, करन, बंबई से आये हैं, ये भी जर्नलिस्ट है आप भी जर्नलिस्ट हैं, जी, फिर आपने सुपह बताये क्यों नहीं, मौकरे नहीं मिला किस सिल्सिले में आये हुए हैं आप यहाँ, जी, आप तो जानती हैं के अखबार वरले अपना राज बताया नहीं करता है कोई बात नहीं सुनु भाई, इंस्पेक्टर मैता का माकान कहा है, शान है यह है, आज कौन? जी मुझे इंस्पेक्टर मैता से मिलना है आईगी, अंदर आईगी आप ही इंस्पेक्टर मैता है? किसी वस्पारा, आप लेकिए जी मेरे नाम करन खना, करन महरा है जार, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है मेरी मदद? जी मैं एक बेकार, नाकामयाद, बुर्तिल, मैं किसी क्या मदद कर रहा हूँ लेकिन आप, आप पुलीस इंस्पेक्टर पंदरा बरस पहले मैं इंस्पेक्टर था अब नहीं, अंग्रेजी हकूमत के वक्त ही में मैंने नोक्री छोड़ दी था यह आपको शायद याद होगा कि आज से पंदरा साल पहले माला नाम के एक तवाइफ का खून हो गया था मुझे याद है, अच्छी तरह याद है जिने उस खून के इल्जाम में काले पानी की सजा हुई थी, वो मेरे पिताजी है तुम शंकलाल के बेटे हो? जी, अब मुझे पूरे यकीन है कि मेरे पिताजी ने खून नहीं किया था, वो बिलकुर निर्दोश है मैं कुछ ऐसे सबूत कठे करने की कोशिश कर रहा हूं जिससे मैं यह साबिट कर सकूए और आपके पास भी इसलिए आया हूं कि मुझे मालम हूए कि आप शायद इस पर कुछ राश्क निदाल सकें बंद्रा बरस अच्छा हुआ तुम आगए बरसो मेरा जमीर मुझ पर लानत भेशता रहा कि एक बेगुना खुनी थरा गया और मने कुछ न किया तुम्हारा शक ठीक है तुम्हारे पिताजी निर्दोश है जिस वक्त माला का कतल हुआ था मैं वहां तब्दीश के लिए क्या तुम्हारे पिताजी को गिरफ़तार करने के बाद मैंने इस केस की तहकीकात शुरू करती आपने मुझे याद फर्माया जी बैठी आज आगर से गुद मॉनिंग सुना है मिस्टर मेता के आपको किसी तीसरे आदनी पर शक है माला मर्डर केस अजिए यहां यह डवा के शीशी मिली है मुझे लाश के पास यह मिरगी के रोक की डवा है जो इसे इस्तेमाल करता है इसकादी हो जाता है और इसके वगत जिन्दा निरह सकता तो और पॉसमार्टर के रिपोर्ट से पता लगा है कि माला इस दवा को इस्तमाल ली करते थे पिर? और कुना शंकरला फिर? माला के जिसम पर जो घाव था वो बाएँ हाथ का वार था और शंकरलाल हर काम दाइने हाथ से करता है अब सवाल ये पैदा होता है कि ये बाएँ हाथ वाला आदमी कि दवा की शीशी मिस्टर माजरा क्या है? इस सिलसले में एक बात और भी है मिस्टर मेता जिस पर शायद तुम्हाई नजर नहीं पुड़ी फर्माई और वो ये के तुम्हारा दमाग खराब होगी तुम जैसे नातजर बेकार इंस्पेक्टरों में यही तो कमजोरी होती है कि तुम लोग सीधे और साफ निशान छोड़कर बेकार के उलजहरों में अपने आपको फसा बढ़ते हैं अब इस केस को लो ये बात बिलकुल जाहिर है कि असली गातिल शंकरलाली ही लोगों ने उसे खून करते हुए देखा है जिस खंजर से उसने गतल किया उस पर उसके उंगलियों के निशान है इतना ही नीबल के दो दो गवाह मौजूद है मगर नजाने आपको क्या हो गया है कि ये शीशी और वो बाया हाथ और क्या केलिए फिरते हैं अब प्रासी कीटर साब ठीक कहते हैं लेकिन जाइए हमारे वक्त नंखराब कीजिए अदा उसन इस पर मैं चुप हो गया लेकिन मेरे दिल से शक नगया मकदमा शुरूफ हो गया हर एक सुबूत तुम्हारे बाप के खिलाफ निकला और उन्हें काले पानी की सजा हो गई मुकदमे के बाद जब मैं कोट से बाहर निकल रहा था जुम्मन किशोजी से कह रहा था क्वाग किशोजी कमाल कर दिया तुम्हारी गवाहित किस सफाइस से काले पानी भीवा दिया उस परीब है उसे काले पानी भीजने में तुम्हारा भी दोहा थे लाओ वो खत मुझे दे दो कौन से खत वही जिन में असली राज है मैं ऐसी कच्छी गुलियानी के लिए जुमन्मिया खत तुम्हे वापस करतू तो मैं किसका घट देखू देखो किशोरी तुम्हे पैसे से मतलब है ना वो तुम्हे बराबर पहुंचते रहेंगे वो खत दे दो ना जुमन्मिया उन महाशे से कहते ना खत तुम्हे मरते दम तक नहीं दूरी क्योंकि इन्ही के बदूलत में उसकी च्छादी पे सवा रहूंगे मेरा शक यकीन में तब्दीर हो गया कि तुम्हारे बाप बेकुनाह थे लेकिन मैंने एक खुदगर्ज और बुजदी लादी बनके इस वाकी के रिपोर्ट में कि इसलिए आज तक मैं तो आप मुझे ही क्या सला देते हैं वो किशोरी आजकल हैदराबाद की सबसे मशूर तवाइफ है अगर तुम किसी तरह से वो खत वहां सो गडा लो तो अपने बाप को अजाद करा सकते हो कश्टी पलट खलके तूफा में आ गई मौजों के साथ साथ किनाये चले गए मंधोश मियां एक बात बताओगे जरूर महला किस तरफ है जहां नाच गाना होता है क्यों करन सहाब आपको उस महले में क्या काम पड़ गया भाई मुझे वहां एक बहुत जरूरी काम से जाना है क्यों भाई सहाब हमसे ही चुपाते हो हम कौन सा आपकी रंगीर मजाजी का भाणा फोड़ देंगे खामोश दौरत मियां आप नहीं जानते अरे जवानी में हरे को कोई ना कोई शौक होई जाता है और बद्रू मियां भाई साब को गाना सुनने का शौक पैदा हो गया इसे मजाक मत समझे भाई अच्छा तो इसका बंद्रू किये देता है हाँ हाँ करन साहा मुझे बताईए ऐसी कौन सी गत्ताला है जिससे आपका काम आन अटका है अरे बाजार-ई-हुसन की कौन सी ऐसी तवाइफ है जिसके कोठे पे इस खाकसार के तदम नहीं पहुंचे आप उस जालिम का नाम तो बताईए वो यहां की बड़ी तवाइफो में से गजाला मुष्तरी अख्तरी किस जालिम का नाम ले दिया तुमने अंग्राया ले लगी तुम रहने दो मदोश मिया वो अपने चाहने वालों की पहले शकल देखा करती है और खुदाने जो शकल तुमें बख्षी है सुभान अल्ला अरे मियां अच्छे दिनों में तो वहां हमारी भी रसाई नहीं होती थी क्यों जी उसके कोठे पर पहरा रहता है क्या जी वो अपने पैरेदारी आप ही करती है खिशोरी की यहां जाना कोई दिल लगी नहीं मत जाते आपके सामने पांथ पेश किया जाता है अगर थाली के अंदर सो रुपे का पत्ता नहीं डाले तो आपको सो जूते लगाकर बाहर निकाला जाता है बद्रूमिया मेरा वहां जाना बहुत जरूरी है लेकिन पैसे तो अपने पास सिर्फ तांगे के किराईजित नहीं है तब तो मुश्किल है साब बहुत मुश्किल है लेकिन हाँ एक बात है तवाइफों के बारे में मैं ये भी जानता हूँ के रुपए पैसों के अलावा वो और भी तीन चीजों पर मरती है अच्छी शकल अच्छा गला और अच्छी शायरी इन में से दो खूबियां तो आपके पास मौजूद है और माशालला आप गाते भी बहुत अच्छा है दो एक दफा बातरू में याने खुसल खाने में आपको गाते वे सुना है करन साब भै अगर दो खूबियां इन में मौजूद है तो तीसरी खूबियां इनके नजर मैं के देता हूँ मेरी चने गजलें याद करके बाकादा शायर बन सकते हो भै शायर बनना तो ठीक है लेकिन शायराना निवास में तो होना चाहिए मेरे बस तो कुछ पी नहीं कुर्ता और पाजामा तो मैं दे सकता हूँ अलबता टोपी और अचकन का होना बहुत जरूरी है इसका बंदबस तो मैं कर दूँगा तोरे बंगले पर नजर लागी राजा तोरे बंगले पर जो मैं होती राजा बन की को यलिया कुहुक रहती राजा तोरे बंगले पर नजर लागी राजा तोरे बंगले पर लाहर जाण जो मैं होती राजा कारी बदरिया बरस रहती राजा तोरे बंगले पर नजल लागी राजा तोरे बंगले पर जो मैं होती राजा बेला चमेलिया जो मैं होती राजा बेला चमेलिया लिपट रहती राजा तोरे बंगले पर मैं जल लागी राजा तोरे बंगले पर जो मैं होती राजा तो मरत हनिया जो मैं होती राजा तो मरत हनिया जो मैं होती राजा तो मरत हनिया मतक रहती राजा तोरे बंगले पर जो मैं होती राजा तोरे बंगले पर हमारा गाना तो आपको पसंद आया नहीं लगता यह गिलोरी खाके मुह का मज़ा बदल लीजी इससे दुसरे फोन ट्रंगे जाएंगे मुह का मज़ा आपकी गिलोरी से नहीं बदलेगा कुछ ज्यादा ही कड़वा हो गया लगता है आपका यहां तक तो ठीक समझें आप तो सुना है एक कड़वाच दूसरी कड़वाच से कड़वाच से कड़ जाया करती है कहिए तो वो हाजिर करूँ उससे आपका दिल बहल जाएगा मैंसे घरज निशाथ है किस रू से आको एक गुनाम बे खुदी मुझे दिन रात चाहिए शकल से तो आप बहुत भूली नजर आते थे इस शकल से आप जैसी बहुत सने धोका काया है और बाद में मर्मेटी है बड़ा गरूर है अपने आप पर लेकिन खेर आप हमारे घर आए हुए हैं और हम महमान की खादिर करना जानती हैं इसलिए तो हम भी आप तक खिंचेगे चले आए हैं इसके मंगाने की क्या जरूरत थी बस यह हंसके बात करती रहती हमें नशा हो जाता वो नशा ज़रा ज्यादा तीस है उसे बहुत से बहुत जाया करते हैं आप इसी से शुख कीजी आगर इसी का नशा कराना है तो फिर अपने इन गुलावी हाथों से बिलाएए आर पीएंगे जी हाँ क्योंकि अभीदा काफ से सुने हुए गीत की तलखी बागी है क्या इतना गया गुजरा था वो गीत मैं आपके हुस्न की तारीफ कर सकता हूँ मगर एक शायर होते हुए एक फीके गीत की तारीफ नहीं कर सकता अच्छा तो गोया आप ही शेर कहते हैं मगर इतने निकमे नहीं जैसे क्या आपके गीत के बोल। जो मैं हुती राजा बेला चंबलिया लिपत रहती राजा तो रे बंकले पर लाओल विला लिपत रहती हुए शुकर है आपको गीत ही बे मजा लगा मैं तो ड़र रही थी कहीं मेरा गाना भी आपके कानों पर बार न गुजराओ अफ़ आप तो मैं अपनी तारीफ सुनने के कितनी बेतावी रहती है मैं तो बिन कही आपके खाने के तारीफ करने वाला था मगर यह जरूर कहूंगा कि अगर इस सुरेली आवाज से गाना भी हरसीन गान होता तो कएंत न आगह होता औरीप करने कुई आप से सीखे हम तो यूँ ही बड़नाम हैं कि हम लोग बाटों की कमाई खाते हैं हम बाटों से नहीं अपनी शेरों से अपने आवाज से दूसरों का दिल जीते हैं हमारा दिल जीते तो जाने तो लीजिए लेकिन ज़रा दिल थाम के बैठिये हमने ऐसे बहाद से दिल वा लिया है और हमने भी दिल दिया कभी नहीं हाँ इस लगन में बहुत सोने मुग की जरूर खाई है आप जैसे हसीना को शीषे में उतारना क्या मुश्कित है हाथ कंगन को आर्ची क्या है अच्छा अगर आप खुद ही अपना तमाशा देखने पर मसली है तो लीजिए लेकिन ये शत्त है कि अधर हम गाएं और उधर आप उसी को भाव में ढालती हो चली जाएं मन्जूर है चल गए हम बेखुदी में तुम को पुखारे चल गए हम हम बेखुदी में तुम को पुकारे चल गए हम सागर में जिन्दगी को उतारे चले गए हम देखा कि ये तुम्हे हम बन के दिवाना देखा कि ये तुम्हे हम बन के दिवाना उत्रा जो नशा तो हमने ये जाना सारे वो जिन्दगी के साहारे चल गए हम बेखुदी में तुम को पुकारे चले गए हम तुम तो ना कहो हम खुद ही से खेले तुम तो ना कहो हम खुद ही से खेले दूबे नहीं हमी यूं नश में अकेले शीशे में आपको भी उतारे चले गए हम बेखुदी में तुम को पुकारे चले गए सागर में जिन्दगी को उतारे चले गए हम अगर किसी को अपना दिल खुब बैठने का अंदेशा हो तो उसे क्या करना चाहिए यह हम आपको कल आके बताएंगे जो मैं हुत्ती राजा बेल अचंबे्व आपी आपिनावी सांहेंふふ मैं में जूमें हो तेर जामशना गाल अधे लिफे últimos एफ क्रसा निकिनाव मँवारायओ दो गड़ मिमेक ताम कर दो दक दुक हो जय हो किन ऊज़ जोनहें कर देखें़े आपताई किन रलंअ अउने श्ष। अउने श्ष। आप नहीं कर रहें और आप यहां क्या कर रहें जी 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 माफ़ीजे मैंने इसे अपना कमरा समझ लिया अधरस यहां के सभी दर्वाज एक जैसे जची का कमरा है कवाले सब करबड हो रहा है गड़ नाइट एक ख्याल आता है कि आपसे माफ़ी मांगूं क्योंकि मैंने आपको बेवक्त नीन से उठाया है कोई पस्तावा हो और यहां तो अगर कोई पस्तावा है तो सिर्व इस बात का कि यह भूल मुझ से पहले क्यों नहीं हो गई किसी भूल का आदमी को बड़ा खिम्याजा भुगतना पड़ता है जब भूल आदमी को अच्छी लगे उसकी सजा भी अच्छी लगती है देखती हूँ शायरों का सा लिबास पहनकर तभी अप्छी कुछ शायरा ना होगी है लिबास का इसमें कोई दखल नहीं है क्योंकि तदियत में रंगीनी तो किसे की संदर्था देख के आई जाती है मुझे तो यहां कोई खुबसूर्ती नदर नहीं याद़ इसे आप मेरी निगाहों से देखी कहां से आ रहे हैं आप इतनी राज़ के यूहीं शेहर की सेर कर रहा थो सब लोग खाने पर आपका इंतिजार कर रहे थे हम तो तब मानते जब आपने इंतिजार किया हो था अगर किसी दिन ये फिकर के बिखा दें तो तुसरूस हम समझेंगे कि हमारा नसीब खुल गया है सब बखाया आज तक मेरे होटल की कोई चीजी धर्दर नहीं हुई तो फिर मेरी काली टोपी और काली अचकन कहा गई खूंती निंगल गई या दीवार खा गई या महीं बदरू ये आपकी काली अचकन और टोपी गाइब है आपके साथ उपर जाओ सारे कमरों में तलाशी लो और जिसके कमरे से इनकी चीज़े निकले तब मैं इसकी हदी फसली तोड़ दूँगा जाओ जी ये टोपी आपकी ये टोपी आपकी है मैं पूछ रही हूँ और ये अचकर अरे आप पे अजीब आदमी है उस आदमी ने चिला चिला कर सारे होटर को सर पर उठा लिया है और अब चैची के साथ एक एक कमरे की दलाशी लेए आपको पूरा यकीन है कि आपने अपने कमरे में रखा था वह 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 क्या हुआ है मैं कह रहा हूँ कि मेरे कमरे में से चोरी हुई है कमार से हमारे ये गेस्ट हाउस में से कोई आदमी गायब ने हुआ ये आकाली एक अचकर ने कोभी कैसे गायब होगी नाम तो बड़ा रखा अली शान ओटल यहां तो लोगों के कपड़े तक गयब खेर ये आपको बड़ावत पता है कि गयाब है जी हाँ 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 मैं कहता हूँ हाँ अगर आपको अश्कर नो टोकी में गई तो मैं कहता हूँ आज आजमी कहां से मिलेगा जब गयब हो बई तो कि करन कि बड़े करण की बड़ी फिकर लगी हुई है मगर उसका खत तो आया था ना भाबी बस एक खत ही आया था उसके बाद उसका कुछ पता नहीं और उसके पास पैसी भी तो नहीं थे नजने वो उस शेर में कैसे रह रहा होगा तुम फिकर ना करो भाबी अगर जरूरत पड़ी तो हम हैदराबाद जाएंगे सब्सक्राइब कदर गई प्यारे दिल लगा के पूछे ना कोई फिरूंबे सहारे कदर गई प्यारे दिल लगा के जिन ताधा ता ताधा बोली बोले दुनिया सारी मैं तो राजा तुम से हारी क्या करूं मैं नैना मारी कोहना क्या करूं मैं नैना मारी कोई कुछ कुकारे कोई कुछ कुकारे दिल लगा के कदर गई प्यारे दिल लगा के दिल लगा के दिल लगा के निन ताधा, ताधा, ताधा ना कोई साथी, ना कोई बेली, सुन जागूं, मैं अकेली, सुनी से जिया, सुनी हवेली, देखो ना, सुनी से जिया, सुनी हवेली, ये सोचा था, मन में बसंगे तिहा, दिल लगा के, कदर गई प्यारे, दिल लगा के, पूछे ना कोई फिरूंबे सहारे, दिल लगा के, कदर गई प्यारे, दिल लगा के, दिल लगा के, दिल लगा के, मुझे याद नहीं, मैं जिन्दगे में इतनी कुछ पहले कब हुई थी लेकिन हर कुछी सब हदसे बढ़ जाती है तो वो इनसान को उदास कर दिया कर दिये क्यूंके फिर उसके छिन जाने का डर होने लगता अगर यह डर मैं दूर करतू तो तो मैं हसते खेलते अपना सब कुछ लुटा दू यह सब लुटाने की जरूरत नहीं सिर्फ अपना हाथ पर हाथ में दे लेगा मुझे से शादी कब लेगा करन बाप, देखिए मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ मुझे से मजाक न कीजी मैं पहले ही तो क्यों, मुझे यू न सता है मैं सच कहता हुआ कि तुम्हारे बगार मेरे जिन्दगी तिल्कु अधूरी है सच कहता हुआ मुझे से शादी करो दूँ मैं आपके यू की तो नहीं हूँ फिर भी आपके काबल बनी के कुशिस करूँगी आप बट्टी क्यों नहीं जरा ली आप इतने मीठी नीन सो रही थी के सोचा बट्टी जराई थो आपके आंख खुल लाए जी अभी अभी आख लगी होगी जरा तिर पहले तक तुम्हें जाग रही थी इतनी रात गय तक जागना अच्छा नहीं और इतनी रात गय तक बहर घुमते फिर ना भी अच्छा नहीं जिसकी दुनिया में किसी का जरूरत ना हो वो भटकता न रहे तो और क्या करे यू बाही तबाही फिरने वाली को लोग सौधाई कहते हैं या किसी का शैदाई अच्छा तो शैदाई साहब बटकते ही रहते हैं या कुछ खाने पीने के भी सुधे आपके याद दिलाने के शुक्रिया खाना तो वाकि मैंने अवी तक नहीं खाया है खाना मैंने भी नहीं खाया है आपने भी खाना नहीं खाया है मैंने कहा था ना किसी दिन यह भी करके दिखा देगे तक्वार। शब बखेर शब बखेर आप रुख क्यों गए जाने को दिल नहीं चाहता क्या कहता है आपका दिल दिल कहता है उमर भर आपके साथ बैठा रहो झाल आपके साथ कहता है तो इपने हुष उलकिण है झाल आप हैदराबाद कब तक रहेंगे? कितनी अच्छी लगती हैं ये वालियन तुम पर आप बंबई कब वापस जाएंगे? अब वापस नहीं नहीं हो रहा है चलो भी मेरे साथ वहाँ आपके साथ और कौन कौन रहता है? मैं हूँ मेरी मा है बस आप दुना? तुम चाहो तु तु तीन हो सकते हैं जाहो किन आशा किराय कि बात करो किराय के बात करो किराय कहा है बस आया ही है शंदू थोड़े जुनों की बात यहात है जैसे ही जैसे हम Image ऐन की घजलों का दीटई चपेगा चैची तुमारी पाई फ़ञी चुटा दी जाएग आपने आपको क्या समयती है जो घड़ी यू आका हमें रोब दिखाती है तुम ठेरो जी मैं इस बुर्या पर 40 शेरों के इजो लिखेता हूँ हाँ क्या लिख रहो भई खुछ हम पर भी लिखो ये तुम्हारी मालकिन पर लिखने लगे हैं जी जो जानते को गालिया गालिया तो दो चार गालिया मेरी तरह से भी लिख देना करन बाबू ये आशा बीबी ने आपक़त दिये और हीअ को लिखेता है कि interrupt आपको हो प्रॉर है पैसे आशा बीबी ने वेक़्ेश है ये मुझे पताने उन नोने लफाफा दिया आपको देने के लिए मैंने दे दिया है ह workout हो तो ऐती हीओ तो अने धोस हो मालक हो तो ऐसा हो नया मालक बद्रू के हाथ ये रुपए भेज़कर तुमने मुझे बड़े विलजन में डाल दिया आशा कौन से रुपए बात को मजाक में टालने के कोशिश मक करो, मैं तुम्हारे ये रुपए नहीं ले सकता ओए गध्या, बड़ा थे रुपए के मैंने आपको दिये है, ये रुपए तो आपके हाथ से चाची को देने के गली भी घुँआय थे मगर मुझे ये रुपए यही लेना है, यह अुअलब बात हो यह कौन कह रहा है कि रूपे आप ले दीजे चाची को दीजे बात खतम हो जाए यह सब खीक है मगर गया पानी में आपको मेरी खसम जो बिस बारे में कुछ की बात करें अगर इस बात का इतना ही ख्याल है तो जब कभी मैं बंबया हूं तो यह पैसे मुझे अपने शहर की सिरकाराने में खुच कर थी जी अप शॉड़िए बच्चों किसी बात ही मत करूए इसाम माई यह मुफ्त में नहीं गा सकता हम अपने मेहमान से रहने का किराया नहीं ले writes तो लेकं मैं इस होटल में महमान बंके तो नहीं रहता चाची के नजर में ना सही, हमारी नजर में तो आप महमान है, बलके बड़े सरफिरे महमान, क्योंके महमान तो सिर्फ घर में रहते हैं, अगर आप तो नहीं जाने कहां कहां बसे चले आ रहा है, कहां कहां बसे आ रहा है, चाची हम उस अचकन और टोपी वाले आदमी की बात उस दिन वो आपके सामे किस तरह मूठाय चला आ रहा था और कह रहा था कि मेरी अच्छान टोपी चोरी हो गई अरे उस जैसे लफंगे मैंने कितने ही सीधे कर दिये हैं देखा नहीं तुमने कैसे मैंने उसे खड़े खड़े बाहर निकाल दिया चूँ जी और तुम यहां कहले ने आयो चाची तुम चुब रहा आशा इसे और उसके निकमे साथ यूग को कोई जीज नहीं देना जब तक कीरायना दे दे इसकी कोई फिधान नहीं देना कराए दें तु आया है चाची केरे से यह रूपए है도 कुई अभी तक मैं गुंग दीत क्यूं खड़े थैं अरे पहले क्यों नहीं कर दो कर को रूपे लेके आयो एकंथा ऐ। आब कर नहीं क्या शिकायत है क्या चाहिए तुम दे नहीं सबोड़ तुम कह रही थी कि तुम मेरे पाबिल नहीं हो वाले के साथ इसके उलट है देखोना मैं कितना गरीब हूँ, बेरुजगार हूँ, तुम्हार खर्श तक नहीं चला सकता इसकी फिकर नकीचे, मैं गरीब इसे नहीं डरती मेरे पास आमदनी का एक और जर्याबी है, जिसके बदौलत हमें रुपे बैसे कि कभी तकलीफ नहीं होगी लेकिन मैं तुम्हारी कमारी पर कैसे नहीं सकता हूँ मेरी कमाई का कौन से करवजा है? मेरे पास एक चीज है, जिसके वज़े से हम दोनों का गुजर हो सकता है क्या चीज है में? है एक चीज, लेकिन अभी नहीं बताऊंगी अब है मैं तुम्हारी बाते सुनना चाहती हूँ तमीजी पर कटेगन चाहती हूँ तमीसे माज़न चाहती हूँ हाँ अब अबागर वेच्वान यह सब ठीक है, लेकिन किशोरी मुझसे प्यार करने लगी है, मैं उसके साथ ती पैंतरा कैसे खेल सकता हूँ? वो बड़ी दुखी हो रहता है, शाब है, वो मुझसे अपनी मुक्तिक आस लगाई बैठी हूँ तुम्हारे बाप से भी ज्यादा दुखी है, वो भी तो तुमसे मुक्तिक आस लगाए बैठा है आज किशोरी का जादू तुम पर इतना चल गया है, कि तुम ये भी भूर गया हो कि आज उसकी बदलत तुम्हारा बाप जेल में सर लहा है तो फिर आप मुसे यकीन दिलाए कि इस ख़त की बिना पर मुकदमा नैसरे से खुलवा जा सकता है ठीक है, कल सुबत में आजाओ और मैं तुम है लेकर सरकारी वकिल के पच्चे लोगा आपे हो बच्रों के बच्चे, कोई ऐसी हरकत मत करना जिससे ये पता चले कि तुम नवाब नहीं, कोई घसियारे हो घसियारे होगा तू जानता नहीं, बरसों से खोटल में नोकरी किया हो, बैरा का अजारों नकली नवाबों से वास्ता पड़ा है अभी मैं असली नवाब का काम नहीं किया तो मेरे माबो कोई गदा नहीं तो बिलकुम जुरिस्त है, ये अजिसलिए तो ये मुश्किल काम तुमारे से पूर्ट किया है तुमारे शकल वरी नमाव जैसी है, मगर दून की तसर है जरा तसली रखिए करन भाबो, अभी कपड़े बदल के आ रही है आपकी बेगम तुमने कभी किसी से प्यार किया हो तो जानों के इंतजार किसे कहते है करन भाबो, हम लोगों की तो पूरी जिंतगी इंतजार बनके रहे गए आज़ा निलम भाई बहार एक नभाव साब आयो है नभाव साब आयो है उपर आ रहे है आये, आये न, आये आये ओ, आये आये, आये न पाश्या, कहां जा रहे हूँ? खलत रास्ते भी जा रहा हूँ हाँ नभाब साब मजाक बहुत पसंद करते हैं आये आये पहले आप आये आये, प्रस्विप रखिए आव इताश्या आव इताश्या आव इताश्या पाल लेजे न पाल लेजे न माफ कीजे, नौप साबको हिकमत का बरा शौक है हर नए मिलने वाली की नफस देखा करते माशालला, माशालला क्या सहत पाई है और आपकी नफस की गफ़तार तो हिर्मी की तरह है पाल लीजे ना पाल जरूर, जरूर लीजे अधाव से अभे पहुकूफ, वो किराय का नूड था खामोश तुम अपनी जगे पे खड़े रहो हम जानते हैं हम क्या कर रहे हैं आज तो चान बड़ी चल्दी निकल आया बहुत देर लगा दी तयार होने में कुछ लोग तो आभी गाया और कुछ शायद जाने वाली भी हैं क्या मतलब? हाँ आज गाना नहीं सुने हम आज कोई खास बात है क्या हम यह तो तुम्हे मालूब होना चाहिए हम आदा बजा लाती आदा यह अमीर अलमुल्क खादुरुजमा फखरुद दौला खादुरुद दौला चिरागुद दौला जनाब नवाब बदौला जनोंने तुमारे गरीब खाने पर कभी तो काफ बौल बहुत कूब बहुत कूब जनोंने तुमारे गरीब खाने पर खदम रंजा फरमाया फोरण शेयर पढ़िये वह आएं घर में हमारे खुदा की कुदरत हैं कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं ठीक है मुझे नाचीस के घर आपने कदम रंजा फरमाया है सहनसी मैं तह दिल से आपकी मम्नून हूँ हम कली इस शहर में आये हैं और तब से तुमारे हुसन और तुमारी आवास के चर्चे सुन रहे हैं तुमारे खुबसूरती के बारे में तो लोगों की तारीफ बजा है अब तुमारे आवास की वो जादू देखना है जिसने सब को दीवाना बना दिया है क्या कर रहा है देख रहा हूँ असली है के नकली क्या लड़की आपकी जर्रा नवादी है जो आपने मुझना चीज को अपनी पसंद से नवादा है भई अब सास छेड़ो, हमारी आवास तुम्हारे कान पीने को तयार है हमारे कान तुम्हारी आवास का रस पीने के लिए तयार और बेकरार है जब नामे मुहबत लेके किसी नादान ने दामन फैलाया पहलू में अजब सा तर्त उठा फलकों पे तासु धर राया दिल बैठे बैठे भर आया क्या कहिए हमें क्या यादाया क्या कहिए हो में क्या यादाया अज छोड़ो ये तरा ना है पुरा ना फुलकत है दिवनों का फसाना जिलो जिलो ये है जिने का जमाना प्यार पैसा कहो कि वफा अज छोड़ो ये तरा ना है पुरा ना फुलकत है दिवनों का फसाना जिलो जिलो ये है जिने का जमाना प्यार पैसा कहो कि वफा यादाई किसी के महके हुई सांसों के हवा हलकी हलकी वो शाम वो रंगों के बाद जुनरी वो मेरी धलकी धलकी इक बात ने कितना तड़ पाया क्या कहिए हमें क्या यादा आया क्या कहिए हमें क्या यादा आया अजे छोड़ो ये तड़ ना है पुराना फुल फत है दिवान का पसाना जिलो जिलो ये है जिने का जमाना प्यार पैसा कहो कि वफा जिलो जिलो ये है जिने का जमाना प्यार कैसा कहो कि वफा दुनिया से न रख उम्मीदे वफा जब यूही किसी ने समझाया कुछ और बढ़ी सीने के जलन कुछ और बढ़ा हम का साया रह रहे के हमें रोहना आया क्या कहिए हमें क्या यादाया सुभान अल्लह! सुभान अल्लह! क्या आवाज पाई है मजा आगिया! मजा आ आगिया! शुक्रिया लेकिन ये बताइए कि ये घजल लिखे किसने है वो शायर भी यही है उस शायर को हमारे हुदूर में पेश करो आरब नौजवान हम तुम्हारे शायरी से बहुत खुश हुए जी चाहता है कि तुम्हारा मुझ चुब लो बबन मिया इनाम की थैली इशायर को दे दो बत्तमीज कही मां करना सर्कार सारी के सारी थैली इस गुस्ताफी का मतलब मेरा मतलब है हुजूर सारी नगजी इस थैली में जल्दी निकालो अच्छन मिया मदद कीजिए दीजी हँडूर किया शेर कहा दिल बैठे बैठे भराया क्या कईये हमें क्या याद आया बबन मिया जी सरकार एक सो रुपया और शायर को देना चाहिए क्या ख्याल है ठीक है, मगर सरकार सारी नगडी तो उस थेली में चली गई तो क्या हुआ बाई जी, वो सो रुपया जो मैंने आपको दिया है आप शायर को दे दिजिए आप लेली जे, आप ही के हैं, आप ही के हैं मियाँ मियाँ सरकार, कौन सा मियाँ चेक वाला मियाँ तो गजह उस तरफ बोलना लाइए, चेक लाइए बाई जी आप घबाएए नहीं मैं एक सो रुपे के अवज में आपको दो सो रुपे का चेक दे रहा हूँ दो सो रुपे का चेक बाई जी को दे दो जल्दी से फिर तश्रीफ लाईएगा ना जरूर जरूर जब रूप प्यासी होगी तो चले आ जाएंगे आदा आदा सरकार आईए अंदर बैठे मुझे जरा काम है मैं जाता हम आप कहाँ चले करन बाबू आपसे तो आज बहुत सी बाती करने हो आज तो तो तुम्हारे गाने ने कमाल कर दिया के शरीए कमाल तो आप में किया है करन बाबू रंडी के कोटे पर हर रोस में इतने लोग आते कोई उसके बातों का सवधा करता है कोई उसके गाने का और कोई उसके जिसम का वो उन अंजाने लोगों को ना पसंद करते हुए भी उनके हाथ कभी अपनी कला और कभी अपने आप को बेशती है क्योंके इस पेशे में इसी तरह जलील होकर अपनी रोजी कमाई जाती है ये बैठे-बिठाए क्या हो गया तुम्हें लेकिन वेशा भी तो आखिर इनसान होती है करन बाबू वो इतनी गिरी हुई होने पर भी अपने दिल के मंदिर में उस भगवान के आर्थी उतारा करती है जो एक आदमी के रूप में आकर उसे इस गंदकी के जीवन से छूटकारा दिलाएगा और उस आदमी के भगवान होने की निशानी ये होती है कि वो उससे लेता कुछ नहीं वो तो बेशा के नंगेपन को अपनी इज़त की जादर से ठखनी आता है ये तुम क्या कह रही हो? ये साब मुझे क्या सुना रही हो? कल तक मेरी नजर में तुम वो भगवान थी जिसके इंतजार का चिराख मैं अपनी जिंदगी के अंधरे में रोशन किये बैठी थी उस दिन जब तुमने मुझे अपनाने का मुझे स्चादी कर लेने का वादा किया था तो मुझे तुम्हारे भगवान होने में कुई शक न रहा था लेकिन आज जब मुझे पता लग गया है कि तुम मेरी निजात के लिए नी बल्कि अपनी करस के लिए मुझे धोका देने आये थे तो अब तुम मुझे कितने उच्छी लग रहे हो आज तुम मेरी नजर में मेरे गंदे से गंदे गहात से भी जादा गई गुजरे हो क्योंकि वो खुले बंदों मेरा साओदा करता और तुम तुमने मुझे अपने प्यार का धोका दे कर अपना मतलब निका नचा कितने नूइच हो तुम इसी खत के लिए इतना धोंग रहे था तुमने बस कह चुकी है अभी कुछ और कहना बाकि है आज मैं तुमें एक नीच और उच्छा आदमी नज़र आ रहा हूँ क्योंकि मैंने तुम्हे अपने प्यार का धोका दिया है लेकिन मैं पूसता हूँ कि तुम किस मुझे अजज़ बनके बैठी हो जर आपने गरे बान में मुझ डाली के तो देखो क्या तुम वही जमीर फरोष औरत नहीं जिसने चांदी के चंद सिक्कों की खातिर एक बेकसूर बेगुना आदमी को मुझरिम कहके जेल के अंधेरे में ढखेल दिया था तुम तुम जो खुद इनसाफ का खून कर चुकी हो आज इनसाफ की दोहाई दे रही हो तो मुझे नीच कहती है तुम जिसने एक औरत की पूनम ऐसे जिंदगी को अमावस के अंधेरे में बदल दिया जिसने एक सुहागन को एक विद्वा का रूप धरंग कर वाया इधर देखो मेरी शकल की तरफ देखो मैं उस बेकसूर बेगुना आदमी का बेटा हूँ जिसके जवानी की सुभा को तुमने जेल का घुन लगाकर बढ़ाते की रात में बदल दिया है मेरे पिता जी पिछले पंदरा बरस से अपनी बीवी के प्यार बेटे का लाड उठाने के लिए तरसते रहे हैं और इधर मैं उनकी महबत से महरूम उनके जीते जीतीम बना पिटता रहा हूँ यही वज़े है कि मैंने यह खात हासिल करने की कोशिश की थी क्योंकि इसी से मैं उनकी रही सही जिन्दगी को कुशियों से बख सकता हूँ और यही वज़े है कि कल तक जो आदमी तुम्हारी नजरों में भगवान था आज तुम्हारे सामने जलील बना खड़ा है आजरी के समस्री मुझे क्या मालूम था कि वही आदमी तुम्हारे पता निगए किशोरी मैं जानता हूँ कि यह खट नहरी उमर भर की रोज़ी की ज़मानत ہے और यही खत मेरी भी तमन्ना है लेकिन मुझे अपनी तमन्ना के लिए तुम्हारी उमर भर की रोजी चीडने का कोई हक नहीं हाँ आज मुझे इतना जरूर यकीन हो गया है कि मेरे नसीब में अपने पिता का प्यार नहीं लिखा कर भर यहींद की जोfly यहीं लिखा की लिखा जिए इतना के विजीद की विए जार यहीं कि भर यहीं की जेव पिए जार की था जार सतना की सुझे धस्तूर जो है कि अपने हाथ से खत्माले को लिखा है कि अपने दूसरे खत्माला का है जिसमें उसने मेरे पिताची को दिवान सदारीलाल के इरादे से खबरदार किया है अब बस मेरी यहीलत जाहे कि आप फॉरन इस केस को दुबारा खुलवाकर मेरे पिताची को रहागा दीए बैटो हुआ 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 याप प्रख़ना ज़ाब बार अब मैंने आपकी असलियत पर चानी अब मुझे मालम हुआ है कि इसलिक खूनी को आप हैंने बचाया है अब मेरे बेगुना बाप को जेल में भज़ताया है आप ही मेरे अधालत से का फैसला करवाया है आप कानून के मुझाफिज नहीं कानून के खत्तार है तुम बकी नहीं चला दू चला दू पहत! तुनने ये ख़त जला तो दिये हैं, लेकिन काई बेता हूँ के तुनको और जिवान सर्तारी लाल को जेल भेता हूँ पहत! मैं चैन नहीं लूगा! पहत! बहुत बीजी हूँ, आशा? अशा? हम! मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात ने करनी है आशा मैं तुमहरा ज्यादा वक्त ने लूगा, बस चंद एक मिनट मुझे देदो मुझे बहुत जरूरी बात ने करनी हैं और अब ही करनी है मेरे पास आपकी बातों के लिए या आपके लिए कोई वक्त नहीं आज भी नहीं, इनिहीं और कभी नहीं ये क्या हो गया तुम्हे दिमाग तो नहीं खराब हो गया तुम्हारा कल तक तो अच्य भली थी कल तक मैं आपको पहचान थी लेकिन आज इतनी भोली नहीं कि आपकी बातों में आज हूँ, मैं आप जैसी आवारा के साथ कोई वास्ता नहीं रखना चाहती क्या कहा तुमने? आवारा, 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 सुन लिया, मेरा हाथ छोड़ो दफ्तर में तमाशा दिखाने की जुरूरत नहीं तमाशा मैं दिखा रहो यह तुम दिखा रही हो तुम दिखा रही हो लेकिन वकील साथ कोई सूरत तो होगी नहीं मिस्टर मेरा, आप कोई सूरत नहीं उन खतों के जल जाने के बाद आप कुछ नहीं कर सकते मुझे अख्सोस है कि मैं आपकी कोई मदल नहीं कर सकता जदी ये शायर है, उनकी घदलों का दिवान छुपने ही वाला है आपके सब दे चुका दिया जाएंगे फेक दो इनका सामान, मुफ्त खोरे निकम्मे कहीं के क्या देख रहा है बद्रू चाची, ये लोग इतने बुरे नहीं है जितना आप समझती है बिशारे हालात से मजबूर है क्या कहा तुने मेरा मतलब है, चन दिन की और मौलत दे दीजे इने तो भी लिकल जा, बढ़ाया हमदर्द कहीं का अच्छी बात है ये लिजी आपके कपड़े पटलून मैं फिर भी जवा दूँगा और देखिए, मेरे तंखा के जो पैसे बाकी है इनके बिल कटवा लिजीए जाओ जाते हैं खुदाहाफिद, मिलने की दूआ करना जब कोई नहों होटल में तब हमकी बिलो रोना मुझे भी बिल्वा लेना क्यों यारो, क्या खियाल है आज की रात इसी पुल के नीचे गुजार दी जाए बई माब दवलत को ये जगे कुछ जमी नहीं बड़ी विरान विरान सी है और फिर किसी हसीना के रह खुजर भी तो नहीं हसीना वगई भाड में और तेरी शायरी भी सुबा से तुमारे सामान लेके सर पे गूम रहा हूँ, क्या मैं गदा हूँ अमा बज्रू मिया, गदा तो उसे समझा जाता है अमा बज्रू मिया, कोई बात नहीं दौलत्चन सामान उफा लाँ ओ शायर के बच्चे, दौलत्चन को भी गदा समझ रखा है उठा सामान अपना चलो, कोई बात नहीं हम यही करेंगे वो बिस्तरा भी उठा अच्छा हाँ शायरी के बच्चे काफी लदेव हैं तुम कहके ओ तो यही सही तुम्हारे जासे शायर विस्तरा ही उठाते हैं काफी हो गया है करन बाबो तुम यहाँ अरे हम तो तुमको शायर में ढून रहे थे करन बाबो तुम हम भी यहां मिल गए हिंदे में कुछ लिखा पढ़ा अबे पढ़ना किसे आता है तो चलो फिवाँ चलके देखते हैं क्या हो रहा है हजी हजरात हमारे लिए कालाक्षर भेज बराबर है कुछ बूलियागा तो समझ में आएगा क्या माजरात अरे मौलाना क्या मामला है यही समझ लेकी कुछ कर रहा है मैं इंसाफ चाहिए क्यों भाई क्या माजरा है किसने तुमारे साथ बेंसाफी की वे वांट जस्टिस हजी हजरात इन काले कपलों में किस माशूद का सोग मना रहे है हायो हायो ना मैं पागल हूँ और ना दीवाना आप लोगों ही की तरह सीधा साथा आदमी हूँ और यहां जल्म के खिलाफ आवाद उठाने के लिए खाना हूँ जल्म कैसा जल्म जो शाहिद कभी किसी आदमी पे हुआ हूँ मेरे नाम करन है मैं आपके शहर में पर्देशी हूँ और यहां उस बेगुना बेकसूर आदमी को रहा करने के उमीद में आया हूँ जो पिछले पंदरा बरसे हैदराबाद की जेल में बंद है बेकसूर बेगुना ए मिस्टर कौन है वाजूत वो मेरे पिता है वो बिल्कुल निर्दोष है उनके साथ बेंसावी हुई है जिसका सबूत मेरे पास है और जो आदमे उस बेंसावी का जिम्मेदार है उसका नाम जस्वान तराए है तकील जस्वान तराए जिसका दरवाजे के सामने हम से त्ग्रा किये खड़े काहो ऐनाई है. अगर आप अजाजज़ने, तो इस शोक्रे को पार लगा दू? नहीं, सब लूग कुछ ना क्रो अगर यही इन्साफ है, जिसे इन्साफ कहते हैं, तो इसका शिकार कोई भी हो सक्ता- आप हो सकते हैं, मैं हो सकता हूं, हम में से कोई भी हो सकता है बस मुझे यही कहना है, इसके बाद आप चाहें तो मुझे आपने गालियों और जूतों की बोचाड करें और चाहें तो मेरी आवाज में आपने आवाज में लाकर मुझे इंसाफ दिलाएं जरूर दिलाएंगे, हम तुमें इंसाफ दिलाएंगे, क्यों भाईयो? अलो, पुलीस स्टेशन, देखे वहाँ पर थानेदार साथ हैं, उनसे कने राय बाहदूर जसनतरा आपसे बात करना चाहते हैं में साशा, होल दी पेच, कल के अख़बार के लिए हेट डाइंस लाया हो, इससे सारे शहर में खलबली मर जाएगी आखिर बात क्या है, हंगामा क्या है? आज ही एक आदमी ने कानून और अदालत को लिलका रहा है, उसका मुतालबा है कि हमारे शहर के सब्खील पर फर्दे जुर्म लगा कर उस पर मुकदमा चला जाए क्यूंकि उसकी बदावनत आज 15 साल से एक बेकसूर आदमी जेल में पड़ा सड़ रहा है लेकिन ये आदमी कौन है? मैंने उसकी फोटो खेच बिली और डॉलब भी कर ली ये रहा हुआ दे कौर? और उस सरे बाजार एलानिया कह रहा था के एक बेगुनाख काले पानी की सजा ये जुल्म है, सरासर जुल्म है कोई हसता था, कोई मजाक उड़ाता था और कुछ लोग तो दिवाना भी कहते थे वहाँ तो अच्छा खासा मेला लगा हुआ है तन्वीर, मुझे वहाँ ले चलू वहाँ? लेकिन वहाँ से तो मैं हम पूरी रिपोर्ट ले कराएंगी कमाल है कमाल है घर तो वही है इतनी भीरियां जमाती ना जाने सब लोग कहाँ चले गए जरह सुनीए अभी अभी जो आदमी यहां सत्या गरे कर रहा था वो कहाँ गया? इस दफ़ा तो मैं आपको छोड़े देता हूँ लेकिन दोबार आपको आरेश्ट करना हो हलो आपने मुझ से कुछ कहा मैं आपी से मिलने आई हूँ मुझे फुर्सत नहीं है सुनीए एक प्रेस रिपोर्टर से बात करने कि भी आपके पास फुर्सत नहीं है प्रेस रिपोर्टर? कौन प्रेस रिपोर्टर? कहाँ है? जो आँखों के सामने होते हुए भी दिखाई न दे उनके बारे में पुटने से क्या हसी आप ये बताएए कि जो बेकुसुर आदमी आज 15 साल से जेल में बंद है उससे आपका क्या रिष्टन आता है मैं उसका बदनसीब बेटा हूँ करें आपको अपने पिताजी के बारे में कब मानू हुआ कुछ ही रोज पहले, इसलिए मैं हदरबाद आया था ये किशोरी कौन है और आप से क्या संबन्दे उसके पास मेरे पिताजी की बेगुनाही का सुबूत है जिसे मैं हासिल करना चाहता था सिर्फ इसलिए आप उससे मिलती थे सिर्फ इसलिए आपको उससे प्यार नहीं था क्या ये सवाल भी अख़वार के रिपोर्टर के लिए पूछना जरूरी है इसका जवाब तो सबसे जरूरी है जो बात ही बेबुनियाद हो उसका कोई क्या जवाब दे बस एक बात और आप हैदरबाद में और किस किस से मिले Wordsie से मिले लोग हाut इंस्पेक्टर मेहता से मिला और राय बहादर्जस्वंतराय से मिला जीन्हीं बदरू मिया से मिला बौनत चंद से मिला दिस पूरी होगी जीन्हीं एक नम और बिरा गया है आली शान होटल की मालकिन चची से मिला एक नाम और भी रह गया उसे भी लिख लीजिए खैदराबाद मेरी मुलाकात एक सर्थ फिरी और बेवकूफ लड़की से हुई जो नजाने आपने आपको क्या समझती थी कौन है वो लड़की एक फट टीचर अख़बार की रिपोर्टर और हालत यह है के दिमाग में भूसा भरा है अवल नंबर की शक्की मिजाज है कुछ जानती नहीं कुछ पूस्ती नहीं हर बात के खलब मतलब निकालती है तो ये राए है आपके उस लड़की के बारे जी और ये राए उसने खुद अपने बारे में कायम कराई हालती है और नजब पहले पहल मैं उसे मिला था तो मैं उसे एक एंचल समझा था वो मुझसे मीची मीची बातें की अगर्तिती और और हर रोज रात खाने पर मेरा इनतजार की अगर्तिती थी लेकिन जल्दी उसने थाबित कर दिया कि ये सब कुछ एक धोंग था, एक वरेब था, एक दिखावा था इससे मेरे दिल पर क्या गुजरी है वो मैं जानता हूँ क्योंकि ये वहीलाखी थी जिसके बड़ी बड़ी आँखों में मन देखा करता था और मन ही मन कहा करता था, तू मिल जाए तो तक दीद निपू हो जाए जो किसी का दिल दुखाने के गलती कर बैठते हैं वो उन्ही मना भी सकते हैं बड़ा बहरोस आपने आप पाए बात आप परान पड़ी है ना, इसलिए अगर मैं फिर भी ना मानू तो वो तो मैं दीदे हैं तो पर दीदे हैं जिवाए लड़कों का फीचा करने के और कोई काम नहीं आपके पास नहीं यहां रहती हैं जी क्या बच्पना है चलो घर चलो मैं चाची को मना लोगी जी नहीं, मैं बहुत मज़े में हूँ जीदे हैं जीदे हैं तो मैं बहुत में हुआ है जब तो कुम नहीं है जब तो कुम नहीं है मैं जर्वे जर्वे हल्या ऑच्छा जी मैं हारी चलो मान-जाओ ना देखी सब की यारी मेरा दिल जलाओ ना अच्छा जी मैं हारी मान-जाओ ना देखी सब की यारे मेरा दिल जला ना छोटी से कुसूर पे ऐसे हो खपा रूठे तो हुजूर थे मेरी क्या खता छोटी से कुसूर पे ऐसे हो खपा रूठे तो हुजूर थे मेरी क्या खता देखा दिल न तोड़ो छोड़ो हाथ छोड़ो और छोड़ो हाथ छोड़ो छेड़ दिया तो हाथ मलोगे समझे अज समझे अच्छा जी में हरी चलो मांजाओ ना देखी सब की यारी मेरा दिल जलाओ ना अच्छा जी में हरी चलो मांजाओ ना देखी सब की यारी मेरा दिल जलाओ ना जीवन के ये रासते लंबे है सनम काटेंगे ये जिन्दगी ठोकर खा के हम जीवन के ये रासते लंबे है सनम काटेंगे ये जिन्दगी ठोकर खा के हम वे जलम साथ लेले, अच्छे हम अकेले, जलम साथ लेले, अच्छे हम अकेले, चार कदम भी चलना सकोगे समझे, हाँ समझे, अच्छा जी मैं हरी चलो मांचाऊ ना, देखी सब की यारी मेरा दिल जलाऊ ना जाओ रे सपोग ना तुम भी चैन से तुम तो खेर लूट ना जीने के मजे क्या करना है जीते हो रहना किसी के हम न रहे तो याद करोगे समझे अच्छा जी मैं हरी चलो मन जाओ ना देखी सबकी यारी मेरा दिल जलाओ ना अच्छा जी मैं हरी चलो मन जाओ ना देखी सबकी यारी मेरा दिल जलाओ ना आपके शहर में जुल्म हो रहा है, एक बेगुना, उस जुरम के सदा भुग रहा है, जो उसने नहींगिया आज की नाज की तादा ख़बरे सुनिए, ज implication तादा खभरे आना, आज की तादा खभरे एक बेगुना के साथ लां सेफी, सुनिये देखिये तिल्की असली मुझ्रम से मिली भगत पढ़िये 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 तो याना अरे भाई आज की ताज़ा खबर सुए अब बद्रू सेट ऐसे काम नहीं चलेगा कोई नहीं तज्वीश हो जाज की तावा खबर चांद में गया हुआ कुटा इंसान बन गया चांद में गया चांद में गया हुआ सुटा इंसान बन गया एक एक्ट्रेस ने अपने खावन को तराफ दे दिया पर रूसियों ने चांद पर हादी को चला दिया अगर आज आप ही उस बेक असूर को रहाई नहीं दिलवाते हैं तो कल को आपकी आजादी बिशन सकती है आपके साथ भी जावी हो रख्क्तिये मेरे खलाफ क्या सुबूत है तुमने ये नहीं सोचा किसी के खलाफ कुछ भी लिखने से तुम कानून की जदमें आते हो लेकिन कानुन ये भी तो देखेगा कि मैंने उसी का बल-बाला करने के लिए केस लिया है तुम उन्हें को समझते हो तुमने बगर किसी सुबूत के मेरा नाम उच्छाला है मैं तुम पर इज़त हतक का दावा करके तुमारा अखबार बंद करा दूँगा लेकिन मैं कुछ नहीं सुनना चाहता लेकिन हाँ तुम कान खोल कर सुन लो आज के बाद अगर तुमारे अखबार में मेरा जिकर तक भी आया तो मुझसे बुरा कोई नहोगा हेलो आशा ज़रा यहाँ आओ पिछले दो दिनों से जो तुम करन की कहानी चाप रही हो उसकी सचाई का कोई सबूत है तुमारे पास जी हाँ एडिटर साहब यह वाक्या बिल्कुल सचा है करन के बाप के साथ वाकर नाइंसाफी हुई है मेरे सवाल का सीथा सा जवाब दो क्या इस सचाई का तुमारे पास कोई तहरीरी सबूत है सबूत बेवकुफा कि नियुद करन की हाथ आया तो था और उस्सुपूत मेन के बात के बेगुनाही पे था यदिए असली मुझ्रिंग का पता भी चलता था लेकिन लेकिन वो खट कहा है वो खट करन लेकर वकील से मदद मादद मांगने गए थे क्या तुम्हें इस बात का अंदाजा है कि अगर वकील मेरे खिलाफ इज़त का दावा कर दे तो मेरे लिए बचाओ की कोई सूरत नहीं यकिन मानिये ये सबसच है मैं सबूत की बात करता हूँ सबूत की तुम्हारी बेवकुफी के वज़े से मेरा नाम, मेरा अखबार, मेरी इज़त सब खतर में पड़ गए है खबरदार, अगर आज के बाद मेरे अखबार में करन का नाम तक भी आया तो लेकिन हम करन के ये मदद करके उसके बेगुणा बाप को जल से आजाद करा सकते है समझा सकती हूँ जुम्हन, तुम अपने कुछ आदमी लेकर फोरन राय साथ के हाँ पहुंचाओ उस करन के बच्चे ने वहाँ भीर लगा रखी है उस भीर को तितर बितर कर दो बहुत अच्चाँ दुनिया में जल्म का मुकाबला दो ही तरह किया जाता है एक हिंसा से और दूसरा अहिंसा से जल्म का जवाब जल्म से देने के लिए आदमी का खुद भी एक जालिम बनना बढ़ता है कि यू हम एक जालिम का खातमा हुँ उकर देते हैं लेकिन उसकी जगे हम खुद भी जालिम बन कह अरे जाती है इस तरह धुarma डुलेघ्रिय कंपर नहीं दूनलर्स 북한 ऑंदर्शाएं होता है इसकी हम्त जुरनों दुर्फवर्त प्लादंगी बाघैर। मैं बड़ा लाचास सा और बड़ा कमजोर सा आदनी हूँ और बड़े चलाक दी हो लेकिन फिर भी में हिम्मत करके सच्चे रास्ते बर चलने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ मुझे आपकी सहाइथा की जरूरत है इंदे सहाइथा मैं मेरी बात को सुलो अपनी बत्वास आई तुमने कई दिनों से सुलो हल्ले का अम्न और चैन बरबाद कर रखा थे हमने तुम जैसे पाखंडी बहुत देखिए मैं पाखंडी नहीं हूँ मैंने फॉर्प की खिलाव जो कुछ ने कहा है सच कहा है उसने बेक शूर्प मेरे बात को सब्सक्राद दिन वाहिए है हमें क्या पता तुम्हारा कोई बाप था भी या नहीं अभी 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 आब यो अभी आपकर वालो क्या जल्सा बर्खास हो गया घाटे में तुम मेरा देखिए ना मैं तो यहां आपकी तक्रीर सुनने के लिए आया था सोचा था उससे मैं भी कुछ लुद्फ उठाऊंगा लेकिन यहां अगर देखता हूं तो नो वह शूर्प है नजोश और रोश है खेर लेकिन यह जो फूल आपके चारों तरफ बिखरे हुए हैं उससे जरूर पता चलता है कि लोगों ने आप एक तक्रीर बसंद किया मेरी तरफ से मुबारक बात को बूला अगर आप समझते हैं कि इन हरकतों से आप मुझे रोक सकते हैं तो आपने मुझे पहचाना ही नहीं करन के अब तक कोई खबर नहीं आई मुझे हैदराबाद ले चलो भरिया मगर भावी हमारे पास कोई उसका पता भी तो हो कुछ भी हो वहां चलके ढून लेंगे आप से बात करो आप से तुमको आप बलता है आप से आप बलता है आप से आपको हम बोलता है, हमको तुम बोलता है आप आदमिया है के पाईजमा? कुन्वार का लट लाठी मारेगा? लाठी भारेगा? वाठी भारेगा? कमर्ष घर! या शोर मजा रखा है एड़ो तुम्हार आदमी हाई किस मार्फ बात करता देखो तो गदा लोग आई ते रहल आप यहां कासे आगा है आप जेल से चूटके आया पिता जी कैसे है पिता जी ओ लाड बात करणा बाला था है कैसे है मेरे पिता जी वाल बाइ तुमारा बाप का कंडिशन अच्छा नहीं हाए रोज रोता और होप करता तुम कब छोड़ाएगा उसको क्या करो उनको छोड़ाने की सारी सूरत निकलाई थी लेकिन वाकील ने बेग उनके बेगणाही का सारा सुभूत जला लिया है वाकील राय बहादर जैसंदर राय आप उसे जनते हैं वाकील ने रासकर तुम्हाले बाप काला पानी बेजा आमको पांच बलत जेल बेजा उसका तुम कुछ नहीं बिगाड सकता नहीं बिगाड सकता आप मुझे बता सकते हैं कि इन हाला पे मुझे क्या करना जाहिए वाल यंग बाई यगाट यूर हाट इस्टाम यूपने पिताजी को छोड़ाने कुछ भी कर सकता हूँ कुछ भी कर सकता है बटू प्यू, इसका है गूत प्यू, और ब्रामी स्कुर मैं कि तुम पिचाय तेगा नहीं प्यू प्यू मैं वादा करता हूँ बाई तुमारा बाप हमको बोला तक के उनको किदर भी ढूंड़ो और इसको बोलो के हमारा बदला लो और इसको बोलो अगर वह हमारे इससे लफ करता है तो हमारे दुश्मन वकील का काता साफ करो और बोलो और बोला हमारा यह आखरी विश्याए उसको पूरा करो वाल बॉय तुम अपने बाप का दिल ठंदा करेगा उसका बदला लेगा तुम वकील का खून करेगा यह तुम्हार बाप का आखरी मर्जी आए कर दो यह तुम्हार दीए झाल वाल को यह तुम्हार बाता पोल यह तुम्हार दो पत्यों उसाय आखरे दुम्हार यह को तुम्हार आज रात को अपने बाप का बतला लू अपी जाओ, जाओ जाओ, जाओ जाओ, जाओ जाओ, जाओ, जाओ जाओ के आज जाओ, जाओ जाओ, जाओ, जाओ को फंड हाओ कि जाओ, जाओ वालूज भूजब गम झाट झालूज वालूज। तुम, तुम यहां करश चलिया है? पीलो, एक चाम और पीलो क्योंकि यही तुम्हारी जिन्दगी का आखरी खूटा क्या मतलब? तुम चाहते क्या हो? तुम्हारा खून की ने आया हूँ उस रोस तुमने वुखद जलाकर मेरे पीताची की बेकुनाही का सबूत मिटा दिया था आज मैं तुम्हारी हस्ती को मिटाने आया हूँ तुमने मेरे पिताची पर रहम किया था जब रहम की फीक मुझ से बांग दिया हूँ यह जानते हुए भी को बेकासूर थे किन दामों बेचा था अपने आपको दीवान सरदारी लाल के हाथों आज उन्ही दामों का हिसाब लेने आया हूँ तुम्हारी हूँ तैयार हो जाओ इसाफ चुकाने की आज मेरी बारी है एक मिनट एक मिनट तो क्या दो मिनट भी दे सकता हूँ वकील साहब याद कर लीजिए अपने भगवान को या अपने शैतान को जिससे भी आपकर लगाऊ है मुझे किसी को याद करने की जुरूद नहीं क्यूंकि तुम मुझे नहीं मारोगे मुझे मार देने से तुम्हे कोई फाइदा नहीं पहुंचगा तुम्हेरा खुन बहाने से मेरे दिल की आग ठंडी हो जाएगी तसली मिल जाएगी मुझे कि मैने अपने बेकसूर बाप का बदला ले लियो है तुमसे लेकिन इस से तुम्हेरे बाप को जेल से छुटकारा तुनहीं मिलेगा बलके मेरा खुन करने के जुर में तुम भी ग्रफतार कर ली जाओगी और फिर फांसी या काला पानी याद रखो जब तुम्हारे बुढ़े बाप को पता चलेगा क्यों उसका इकलोदा बेटा खोनी निकला तो वे जेल की दीवारों पर सर पटक पटक कर अपनी चान देतेगा मैं तुमसे वादा करता हूँ कि इस वाकएं के जिकर में किसी से नहीं करूँगा तुम जिस तरह चुटके से यहां आयो उसी तरह चुटके से निकल जाओ अभी तुम जवान हो तुम्हारी सारी जिंदगी तुम्हारे सामने पड़े हुई अब तक जो कुछ भी यहां हुआ उसे भूल जाओ और ने सेरे से अपना जीवन पिताने की कोशिश करो जाओ जाओ defendant जाओ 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 करन के बारे में कुछ नी चपना चाहिए बगार सबूत के इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है कि उन लोगों ने करन को जांसे माडलने के कोशिश की मैं कुछ नी सुना चाहता अब के बार तुमने हमारे शहर की एक मौज़ेस हस्ती दिवान सर्दारी लाल को भी लपेट लिया है इसलिए कि इस वारदात में दिवान सर्दारी लाल कहा थे अब हमें तीर मतला आशा क्या सबूत है तुमारे पास सबूत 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 क्या हो गया है आपको आप ही ने तो हमें सिखाया है कि हमेशा सच के लिए लड़ने चाहिए सच वो जिसका कोई सबूत हो लेकिन आप मैं ज्यादा बहस में नी पढ़ना चाहता तुमने आफिस का डिसिप्टन तोड़ा है आज से हमारे अखबार को तुमारी कोई ज़रूरत नहीं तुम अप्री तनखा ले सकती हो देखें टेकें ताइंस का आफिस यही है ना जी हाँ फर्स फ्लोर पर तेखें सुई हम एक आदि की तलाश में आए है क्या आप हमारी कुछ मदब कर सकती हैं हाँ बेची हम बंबई से आये हैं इस अखबार में उसके बारे में कुछ खबर चबती है किसके बारे में? करन मेरा के. आप बंबई से आईए. आप उनकी ये उनकी माता जी है. नमस्ती, आप से मेंकर बहुत हुशी हुए. मैं हर रोज आपके बारे में उनसे सुनती हूँ. चलिए मैं आपको उनके पास ले चलती हूँ. आईए. बेटा, वापिस बंबई चले. तो उसे समझाते समझाते हार गई. अब तुम ही इसे घर जाने के लिए को हूँ. माजा जी. इन्होंने पिता जी को छोड़ाने के लिए बहुत कोशिश हैं किये, बहुत नुसीबतें उठाई और अब तभी साल में पिता जी को जेल में छोड़ कर चला जाना, कैसे जाएंगे ये? लेके नाशा बेटी, अब तो शंकरलाल की रहाई की कोई उम्मीद नहीं रही, अब इनका यहां रहनों पागलपन नहीं तो और क्या है? मा, मैं जानता हूं तुम मेरे करन बहुत दुकी हो, मैं तुमें दुकी करना नहीं चाहता, लेकिन हर आगमे की जिन्दगी में एक ऐसा वक्त आता है, जब कुछ ऐसा पागलपनी उसका सब को छोफरा जाता है और अब पिताजी को छुड़ाना है मेरे जिन्दगी की सबसे बड़ी आरजू है, जब तक और रहानी हो जाते हैं मेरा इस चैह से जाना नामुमकिन है लेकिन सिर्फ जजबास से तुम अपने बाप को आजाद नहीं करा सकते उनके मुकदमे को फिर से खुलवाने के लिए कानून तुम से वज़ा पूछेगा, सुबूत मांगेगा, यह सब तुम कहां से पैदा करोगे सबूत मेरे पास है तुम्हे सबूत चाहिए न, वही देने के लिए आई हूँ यह लू, यह हैं वो खत, जहने आदालत में पेश करके, तुम असली मुझरिमों को गिरफ्तार करा सकते हो और उसके बाद, आदालत खुद तुम्हारे पिताजी को रिहा कर देगी लेकन, लेकन वो खत जो उस रोज़ आपने मुझे दिये थे वो, वो क्या थे वो नकली थे, यह असली हैं, मैं जानती थी, तुम इन्हें समानने सकोगे क्यूंके तुम्हारे दुश्मन बहुत जाना गए और अब, अब तुम सब कुछ जानते हूँ, कौन क्या है, कौन कौन है किशोरी मेरे पास इलफाज नहीं है, कि मैं तुम्हारा शुक्र आप दूए बस, आपके पिताजाद हो जाए, मुझे सब कुछ मिलके आप क्या जाए खत तो हमें मिल गए हैं, अगर छपवाएंगे कैसे, मेरी नौक्री ही चली गई, अगर मैं ये खत लेकर एडिटर सहाब के पास चली फी जाओंग तो वो शुबूत मांगेंगे, कि शुबूत क्या है कि ये लिखाई दिवान सरदारी लाल के ही हाथ की है, अगर हम दिवान सरदारी लाल के तस्तखत और उनकी लिखाई इस लिखाई से मिला लें तो, तब तो हम छपा सकती हैं, मगर ये तू करोगी कैसे, ओ छुपने वाले अब तेरी चिलमन की खेर हो, दिवान आ गए है, तेरे दामन की खेर हो, दिल वाले हुए, दिल वाले हुए, अब तेरी गली तक आ पहुँचे, ओ दिल वाले, अब तेरी गली तक आ पहुँचे, ओ दिल वाले, अब तेरी गली तक आ पहुँचे, ओ दिल वाले, एका वारा बने हुए, तूटा तारा बने हुए, नहीं जिनके ठीकाने, जो है सबसे बेगाने, वही तेरी दिवाने, ओ वही दिल वाले हुए, दिल वाले, अब तेरी गली तक आ पहुँचे, ओ दिल वाले, ओ दिल वाले, ओ दिल वाले, शहरों शहरों फिरते हुए, पहुचे, उठते, गिरते हुए, ओ शहरों शहरों फिरते हुए, पहुचे, उठते, गिरते हुए, वो जो शामों सहर तेरा दर दे जिगर लिये फिर ते ते दर दर हाँ वो ही दिलवाले अब तेरी गली तक आप पहुँचे ओ दिलवाले दिलवाले ओ दिलवाले साथी दिल का साथ लिये हाथों में एक हाथ लिये साथी दिल का साथ लिये हाथों में एक हाथ लिये राह में गुल की नते ढूमते गुन गुनते तेरी नजरों के माते ओ वो ही दिलवाले अब तेरी गली तक आप पहुँचे ओ दिल्लवाले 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 तेरे दर तक आही गए आखर तुझको पाही गए तेरे दर तक आही गए आखर तुझको पाही गए जिनके घायल है दिल, जिनका तू है का दिल, जिन से बचना है मुश्किल हाँ वो ही दिल वाले दिल वाले अब तेरी गली तक आप पहुचे ओ दिल वाले दिल वाले ओ दिल वाले वा, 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 कमाल करती है यह लो इनाम? अज़िए अगे बढ़के ले नाम दिवान साहतले, सिर्माज़ी काये कोई क्या नाम है तुम्हादा? हजूर इस गुलबदन कहते हैं और तुम्हारा? हजूर? हजूर इस गुलबदन कहते हैं जी हजूर अलो, तुम भी नाम लो अरे लेले, लेले हजूर, हजूर मुझे तो एक सर्टिफिकेट मिल जाए तो भड़ी इनायट हो सर्टिफिकेट? हाँ हजूर हजूर, आपके थेटर में गाने बजाने का छोटा मोटा काम मिल जाए तो खाक सार अपने आपको खुशनसीब समझेगा हजूर, मुझे भी हाँ हाँ, ज़रूर मिलेगा ये नाम दो लो लेले, लेले लेलो, लेलो फेराना है सलाम हजूर सलाम हजूर रप जा वहे ये आपने क्या क्या हजूर, ये करन है करन जल्दे सिहां से भागने के हो, और अलेटर साब कोई बचा दो और तो मेरे फिकर आदो याखूब, शेंकर, पकड़ लाई से याखूब, शेंकर याखूब! मुटि ये एक अधमिकुनी हाथाथूूूूूएूूखूएूूूदूशूभ अहमद, इसे छोड़ोू, लर्गा पीचाखूूूूूूूूूूूूू ख़गे ख़गे इसे राज ते साथ आदू उस राज़की का पीछा करू ख़गे आँ ख़गे आँ राज़से जब नझ ख़गे क्या वड़गे एगा हुगे एगड़से दू 역시ैठं आपने कहा था ना करण की कहानी बगार से जब के नहीं चाप रिक्ति यह रहे सबूत यह एक खत आज से पंदरा साल पहले का है जो दिवान सरदारी लाला ने लिखा था और यह दिवान साहब की आज की लिखाई तो असली खुनी दिवान सदारी लाल ही निकला अब आप क्या सोच रहे हैं ये तो सब ठीक है आशा लेकिन तुम यहां क्या कर रही हो जानती नहीं अभी तुम्हें कितना काम करना है ये मेरे कल के अखबार के सुर्खी है ये मेरी हेडलाइन्स है हर तो स्टारी हाँ चुम्हें जो एाफ़िस्थ फस्टारी वजाएबस फसलिएगे ये ताराइन्स ऐ आपाएबस तरकावी मकीलत में गवाप पेश करेंगा मेलोड मैं सिर्फ एक गवाप पेश करना चाहता हूँ करन मेरा गवाप तलब किया जाएं करन मेरा को बलाओ करन मेरा करन मेरा करन मेरा करन मेरा मेरे साथ कहिए मैं जो कुछ भी कहूँगा सच कहूँगा मैं जो कुछ भी कहूँगा सच कहूँगा आपका नाम मेरा नाम करन मेरा है और मैं उस बदनसीब बाप का बेटा हूँ जो पिछले पंदरा बरस से उस जुरम के सजा भुगत रहा है जो उसने नहीं किया है माई लॉड वो बैटे हैं शेहर के रईष खरीबों के हमदर्द दिवान सरदारी लाल जिन्हें मैं आज इस भर्या दालत में माला का गातिल धराता हूँ और वो हैं दिवान सरदारी लाल को सजा से बचाने वाले कानून के मुहाफिज दूद का दूद और पानी का पानी करने वाले राय बहादर जस्वंत राय जिन्होंने जाने किस लालस में अपनी दलीलों और लफजों के शोर में एक बेगुना की चीखों पुकार को डुबो दिया हर असली मुझरिम को कानून के हादों से बस निकलने में मदद की राय बहादर जस्वंत राय का जुर्म ज्यादा संगीन है क्योंकि कानून के मुहाफिज होते हुए भी उन्होंने कानून से गद्दारी किया इंसाफ का खून किया है और आज मैं पूस्ता हूं कि क्या अपनी सफाई में उनके पास किसी कानून का हवाला है माई लॉर्ड इन मुझरिमों ने आवलाद से बाप का प्यार चीना है एक औरत का सुहा गुजाडा है बाप की मुहबत को तड़ पाया है मैं जानता हूं कानून इन मुझरिमों को सजा देगा लेकिन मैं इस अदालत से पूस्ता हूं कि क्या कोई ऐसा कानून है जो मेरे पिता जी की जिन्दगी के वो बेहतरी इन बरस लॉटा सके जो उन्होंने अपने घर के सुक से दूर और अपनी आलाद से बिछड के काते हैं मेरी समझ में तो बस इतना ही आता है मैं लॉड के खानून एक बेगुना के जिन्दगी के पंदरा बरस ले तो सकता है लेकिन दे नहीं सकता हूं मैं सिर्फ इनसाफ चाहता हूं मैं लॉड इनसाफ हिने जरूर मिलना चाहिए मैं लॉड मैं अदालत का वक्त जाया करने नहीं चाहता हूं अपना गुनाह मैं तसलीम करता हूं और अपना ये तहरीरी बयान अदालत के सामने पेश करता हूं मैं अपने आपको अदालत के हवाले करता हूँ और कानून की हर सजा मुझे कुबूल होगी करता हूँ झाल झाल